हाई गाईज वेलकम बैक टू माई चैनल होम्स किछन आज मैं पनाने जा रही हूं बैगा नालू की सबजी आईए बनाना सुरू करते हैं कडाई मैंने गर्म होने के लिए दे दी है अब इसमें हम तेल डाल देंगे तेल गर्म हो चुकी है अब इसमें हम बैगन को फ्राइ कर लेंगे बैगन को मैंने इस तरीके से काट लिया है यह एक बैगन है छोटी सी अब इस बैगन को हम तेल में डाल के फ्राइ कर लेंगे बैगन हमारी फ्राइ हो चुकी है अब इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे गैस के फ्लेम को हमें लो कर देना है यह देखिए मैं सारी बैगन को प्लेट में मिकाल रही हूं को अब बची विटेल में हम अलो को फ्राइ कर लेंगे यह दो खोटे चोटे आलू है इस तरीके से मैंने काट लिया है तब इसको भी हम फ्राइ कर लेंगे तेल में इसे हमें 80% कुक कर लेना है जैस के फिलेम को हमें मेडियम कर देना है अब इसे हमें 2 मिनट के लिए कवर कर देना है आलू को हमें एक वार चला लेना है और इसको फिर से कवर कर देना है और गैस के फिलेम को हमें लो रखना है अब हम आलू को फिर से देख लेते हैं आलू हमारी 80% कुक हो चुकी है अब इसको हम प्लेट में निकाल लेते हैं ये देखिए मैंने आलू और बैगन को फिलेट में निकाल लिया है अब आगे के प्रोसेस पे चलते हैं अब बची हुई तेल में हम एक चुटकी हींग डालेंगे आदी चम्मच जीरा डालेंगे दो सुखी लाल मिर्च डालेंगे अब इसे चटकने देते हैं उसके बाद इसमें हम एक कटीवी प्यास डालेंगे जिसको मैंने बारिक काट लिया है अब इसे हमें गोल्डन ब्राउन होने तक भूल लेना है जैस के फ्लेम को हमें मीडियम कर देना है प्याज हमारी हो चुकी है अब इसमें हम प्याज अजरक डालेंगे इसे भी मिला देंगे हम उसके बाद इसमें हम एक कटी हुई टमाटर डालेंगे जिसको मैंने बारिक काट लिया है इसे भी मिला देंगे उसके बाद इसमें हम मसाले एट करेंगे मसाले में सबसे पहले हम एक छोटी चम्मच हल्दी पॉडर आधी छोटी चम्मच धनिया पॉडर एक छोटी चम्मच कस्मीरी लाल मिर्च आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पॉडर टेस्ट के एकार्डिंग नमक उसके बाद इसमें हम एट करेंगे आधी छोटी चम्मच सौप का पॉडर अब इन मसालों को हम मिला लेंगे इसमें हम थोड़ा पानी डालेंगे ताकि मसाले हमारे जलेना इसके बाद इसको हम दो मिनट के लिए कवर कर देंगे गैस के फ्लेम को हमें लो कर देना है अब हम मसाले को एक वार देख लेते हैं मसाले से तेल बाहर आ चुकी है एक वार इसको इस तरीके से हमें चला लेनी है गैस के फ्लेम को हमें मीडियम कर देना है अब इसमें हम थोड़ा हरा दनिया डाल देंगे इसे भी मिला देंगे अब इसमें हम फ्राइ किये हुए बैगन और आलू डाल देंगे अब इसे मसालों के साथ हम थोड़ा भुल लेंगे बिल्कुल हमें हलके हातों से भुलना है इसे इस तरीके से हमें भुल लेना है यह आप देख सकते हैं मैंने मसालों के साथ इसे बुल लिया है अब इसमें हम बिल्कुल थोड़ा पानी एड करेंगे और इसे दो मिनट के लिए कवर कर देंगे अब इसे इस तरीके से हमें मिला देना है और दो मिनट के लिए कवर कर देना है गैस के फ्लेम को हमें मीडियम रखना है अब इसको एक बार हम देख लेते हैं इस तरीके से हमें बिल्कुल हलके हातों से हमें एक बार इसको चला लेना है उसके बाद इसमें हम कस्तूरी मेथी एड करेंगे थोड़ा अहरा धनिया अब इसको हम मिला के फिर से दो मिनट के लिए कवर कर देंगे अब इसको कवर कर देंगे अब इसको हम देख लेते हैं एक बार यह हमारी बैगा नालू की सबजी बिल्कुल बनके तयार हो गई है अब इसमें हम एड करेंगे आदी छोटी चम्मच करम मसाला इसे भी मिला देंगे अब हम गैस के फ्लेम को आफ कर देंगे और एक प्लेट में इसे निकाल लेंगे यह देखें मैं इसको प्लेट में निकाल रही हूँ यह हमारी चटपटी बैगन आलू की सबजी बिल्कुल रेडी है अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें सेयर करें और बैल आइकन प्रेस करना बिल्कुल न भूलें थैंक यू जैंक बाइकन प्रेस करना बाइकन प्रेस करें आई हो तो